हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Stock Market चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि Electronics Mart ipo आया हुआ है, जिसके ऊपर मैंने पहले ही तीन वीडियो बनाई है। अगर अभी तक आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो उसमें आप ज़रूर जाके देख सकते हैं। आज Electronics Mart का अप्लाई करने का लास्ट दिन था, आज सात तारीख थी। यह ipo चार पाँच छः सात तारीख को खुला हुआ था, जिसमें पाँच तारीख को बीच में छुट्टी थी और चार छः सात को ये ओपन था। छः तारीख को शाम को मैंने वीडियो बनाकर आपको ये बताया था कि मैं इसमें कल अप्लाई करने वाला हूँ, क्योंकि इसकी gmp काफ़ी अच्छी चल रही है। तो अगर आप लोग के पास भी अगर पैसा है और ipo ख़रीदना चाहते हैं और लिस्टिंग गेन के लिए जाना चाहते हैं तो ये ipo आप ज़रूर ख़रीद सकते हैं। बाकी आपकी स्वयं की मर्जी है, आपको ख़रीदना है कि नहीं ख़रीदना है। आज हम ये देखेंगे वीडियो के माध्यम से कि आखिरी दिन इसमें कितनी ख़रीदारी हुई है और कितने परसेंट आपको मिलने के चांस हैं, क्योंकि इसकी gmp लगातार अच्छी चल रही थी और आज थोड़ी सी गिरावट हुई है gmp में, फिर भी इसकी gmp बहुत ही अच्छी चल रही है। आज की लेटेस्ट gmp भी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। सबसे पहले हम देखेंगे कि तीसरे दिन ये जो ipo है ये कितना ख़रीदा गया है, क्यू आई क्यू आई बी के द्वारा और नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स के द्वारा ये कितना ख़रीदा गया है और रिटेल इन्वेस्टर के द्वारा कितना ख़रीदा गया है। तो आप देखेंगे क्वालिफाइड इंस्टीट्यूट्स के द्वारा ये 170 टाइम्स आज ख़रीदा गया है, 170 गुना ये क्वालिफाइड इंस्टीट्यूट इसको खरीदे हैं, जबकि नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स इसको तिरसठ गुना आज खरीदे हैं लगभग, जिसमें से 10 लाख के ऊपर वाले छियासठ लाख और 10 लाख के नीचे वाले अंठावन, अंठावन टाइम्स इसको खरीदे हैं। रिटेल इन्वेस्टर हमारे लिए सबसे ज़्यादा मायने रखते हैं, तो रिटेल इन्वेस्टर में लगभग 20 गुना आज ये ipo सब्सक्राइब हुआ है। तो टोटल मिलाकर अगर देखें तो आज ये बहत्तर गुना के लगभग ipo सब्सक्राइब हुआ है। यहाँ पर आप देख सकेंगे 71.93, जो कि आज काफ़ी अच्छा सब्सक्राइब हुआ है पिछले दो दिनों की अपेक्षा। पिछले दो दिनों का भी देख लेते हैं डाटा, तो आप स्क्रीन पे देखेंगे कि पिछले दो दिनों में ये सबसे फर्स्ट दिन में 1.7 गुना सब्सक्राइब हुआ था, दूसरे दिन साढ़े सात के लगभग सब्सक्राइब हुआ था और आज इसमें खूब ताबड़तोड़ खरीदारी हुई है, क्योंकि आज लास्ट दिन था और मैंने भी आपको बताया था कि आप भी इसमें लास्ट ही दिन खरीदारी करिएगा अगर आपको खरीदारी करनी है तो। दो दिन हमने मार्केट देखा कैसा चला, इसके पहले फर्स्ट और सेकंड दिन इसकी gmp देखी और gmp दूसरे दिन भी अच्छी चल रही थी, इसीलिए हमने कल वीडियो बनाकर आपको बताया भी था कि कल आप इसको जाकर खरीद सकते हैं। तो आज ये बहत्तर गुना लगभग सब्सक्राइब हुआ है। gmp की बात करें, इसकी क्या gmp चल रही है, तो 30 की gmp इसकी लगभग अभी चल रही है। gmp लगातार दो तीन दिनों से गिर रही है, लेकिन काफ़ी अच्छी gmp थी। 36 की gmp पहले चल रही थी, दो सौ चौवन का लोड था, तो लगभग आठ हज़ार, लगभग नौ हज़ार रुपये का प्रॉफिट हमको हो रहा था जब 36 की gmp थी। अब 30 की gmp है और दो सौ चौवन या छप्पन का लोट है। एक सेकेंड देख लेते हैं कितने की लोट है इसमें। तो दोस्तों दो सौ चौवन की इसमें लोट है, दो सौ चौवन शेयर की लोट आपने अप्लाई की होगी। मैंने भी दो लोट अप्लाई की है, अलग-अलग आईडियों से अप्लाई की है। अपने फैमिली आईडी से एक मैंने अप्लाई किया है और एक अपने खुद की आईडी से भी अप्लाई किया है, क्योंकि इसमें मिलने के चांस काफ़ी बढ़ जाते हैं जब आप अलग-अलग आईडी से अप्लाई करते हैं। किसी भी आईपीओ का जब gmp अच्छा चल रहा हो तो अगर आपके पास भी पैसे हों तो आपको भी अलग-अलग आईडियों से अप्लाई करना चाहिए, जिससे कि मिलने के चांस बहुत बढ़ जाते हैं और आप लिस्टिंग गेन लेके निकल सकते हैं। तो दो सौ चौवन, दो सौ चौवन शेयर की इसमें लोट है, तीस का gmp की अगर हम बात करें तो लगभग छिहत्तर सौ के लगभग का आज अगर ये लिस्ट होता है तो आज हमको इसमें फ़ायदा मिलने वाला है। लेकिन इसकी जो डेट है वो आगे की है। डेट हम बात करते हैं, हम डेट की अगर बात करें तो चार से सात तारीख तक इसका ये पूरा हो चुका है। बारह तारीख को आपको अलॉटमेंट आएगा, तो बारह तारीख को आप यहाँ पर इस चैनल पे वीडियो अपलोड होगी, उस वीडियो में जाकर आप देख लीजिएगा कि अलॉटमेंट आपको मिला है कि नहीं है, कैसे चेक करें। मैं वो वीडियो बनाकर आपको और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा और बता दूंगा कि आप देख सकते हैं आपको अलॉटमेंट मिला है कि नहीं मिला है। जिसको भी बारह को अलॉटमेंट नहीं मिलेगा उसका पैसा तेरह तारीख को रिटर्न आ जाएगा। लेकिन ये जो आईपीओ है ये सत्रह तारीख को लिस्ट होगा और आज हम देखेंगे तो सात तारीख है। सात तारीख और सत्रह तारीख के बीच में दस दिन का डिफरेंस रहता है। इन दस दिनों में gmp कुछ भी ऊपर नीचे हो सकती है। वैसे जिस हिसाब से ये आईपीओ की मांग है उस हिसाब से gmp ऊपर जानी चाहिए। ये दोस्तों शेयर मार्केट में होता रहता है। अब अगर इसकी gmp नीचे भी जाती है तो ज़्यादा नीचे नहीं जाएगी, पाँच छः हज़ार के करीब आके इसकी gmp रुक सकती है, तो इसमें भी आपको अच्छा फ़ायदा होगा। पंद्रह हज़ार की एक लोट अगर आपने लगाई है और उस पर यदि पंद्रह दिन में दस दिन में पाँच हज़ार रुपये का प्रॉफिट होता है तो वो भी काफ़ी अच्छी बात है। अब मिलने के चांसेस कितने हैं, तो अगर आज के हिसाब से देखा जाए तो रिटेल कैटेगरी में लगभग बीस गुना ये आईपीओ आज सब्सक्राइब हुआ है। तो बीस गुना का मतलब हो गया कि बीस में से एक लोग को एक लोट लगेगी, जिसमें से आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग दो या तीन लोट भी अप्लाई कर सक, अप्लाई करते हैं। तो सत्रह अठारह जनों में से एक व्यक्ति का आईपीओ ये लगने वाला है। तो काफ़ी अच्छे चांस हैं आईपीओ मिलने के भी, और लिस्टिंग गेन के लिए आप इसमें जा सकते हैं। बाकी इस चैनल पे जो अगली वीडियो आएगी वो ज़रूर देखें, उसमें अलॉटमेंट से संबंधित सारी जानकारी रहेगी। और एक लास्ट वीडियो भी मैं अपलोड कर दूंगा, उसमें आपको ये बता दूंगा कि लिस्टिंग गेन कितना मिल रहा है, तो आपको लेके इसमें लिस्टिंग गेन निकलना चाहिए कि इसमें वेट करना चाहिए। धन्यवाद।